अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ और खैरियत से हूँ। तो फिर देखते हैं कि आज के ब्लॉग में क्या है। तो सबसे पहले यहाँ मैं बना रही थी आलिया के लिए दिए, जो स्कूल में उनकी टीचर ने उनसे कहा था घर से बनाने के लिए। तो मैं टीचर से कहना चाहूँगी प्लीज़ कि आप लोग ऐसे काम बच्चों को मत दिया करें जो बच्चे अकेले ना कर पाएँ। बताइए, ये ग्लिटर शीट पे काटना, चिपकाना, ये सब काम बच्चे कर लेंगे छोटे बच्चे? तो हम मम्मियों को ही लगना पड़ता है। अगर पापा फ्री हैं तो उन्हें भी साथ में लगना पड़ता है। तो आलिया तो ये सब कर नहीं सकती थी। तो मैं और मेरे हस्बैंड दोनों ने मिलके जो है बनाया और काफ़ी मुश्किल था ये, मतलब एक साथ काटना और फिर ये सब उनको डेकोरेट करना। तो हो तो जाता है काम, अब teacher's देती हैं तो हमको करके तो देना ही पड़ता है। लेकिन ये हम मतलब हम पेरेंट्स के ऊपर ये बर्डन डालती हैं। हम मतलब हम जो है वो अपने घर को भी मैनेज करते हैं और आप स्कूल का काम ऐसा भेज देती हैं कि जो ज़रूरी करके भी लाना है और जो है फिर उसे बच्चा नहीं कर पाता है, हम लोग खुद ही करते हैं। तो मैं अ, सभी teacher's से कहना चाहूँगी कि ऐसे मतलब कोई ईज़ी चीज़ दीजिए, कुछ याद करने के लिए दे दीजिए, वो बच्चा याद करके जाएगा, लेकिन ऐसी चीज़ें मत दीजिए। लेकिन खैर मेहनत के बाद में यहाँ पे ये दिए बन गए थे और बड़े खूबसूरत भी लग रहे थे। मुझे लग रहा था शायद अच्छे नहीं बनेंगे, लेकिन ये काफ़ी अच्छे बन गए थे और आलिया भी बहुत ज़्यादा खुश थी कि चलो अच्छा बन गया ये मेरे दिए। तो उसके बाद में लग रही थी भूख, तो फिर मैंने कहा आज chowmin खाने का बहुत ज़्यादा दिल कर रहा था मेरा भी और बच्चों का भी, बहुत दिन से नहीं खाई थी। तो सबसे पहले आज बनाते हैं देसी style में chowmin. तो सबसे पहले मैंने पानी बॉईल किया, उसमें नूडल्स डाल दिए और नूडल्स जो है वो 80 परसेंट तक मैंने पका लिए। अगर ज़्यादा पकाऊंगी तो वो आपस में चिपक जाएंगे और खाने में भी बिल्कुल अच्छे नहीं लगेंगे। फिर उसके बाद में इसे छानने के बाद में ठंडे पानी से ज़रूर धोइए। अगर ठंडे पानी से नहीं धोएंगी तो ये फिर चिपक जाएंगे। चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। तो उसके बाद में मैंने सब्ज़ियाँ वगैरह जो थी सारी काट ली थी और मैंने तेल लिया, गरम कर लिया और कटा हुआ लहसुन जो है वो मैंने इसमें डाला, क्योंकि लहसुन का टेस्ट बहुत अच्छा आता है इसमें। प्याज डाला मैंने, दो प्याज काटे थे वो डाल दिए इसमें और बहुत ज़्यादा लाल इसको मत कीजिएगा। और उसके बाद में इसमें जो है मैंने शिमला मिर्च डाल दी। मेरे पास ये दो ही तीन सब्जियां थी, अगर आपके पास गाजर हो, बीन्स हो तो आप वो भी इसमें डाल सकती हैं, बड़ी बढ़िया लगती हैं। तो मेरे पास ये शिमला मिर्च और पत्ता गोभी थी तो मैंने यही डाल दिया। उसके बाद में मैंने डाल दिया इसमें पत्ता गोभी। ये तो इसमें सबसे अच्छी लगती है और मुझे लगता है ये सभी बनाते होंगे।
और थोड़ी सी चलाने के बाद में मैंने इसमें अपना एक मैजिक मसाला जो है वो ऐड किया। भाई मेरी लहसुन की चटनी देखने में तो ये बड़ी ख़तरनाक लगती है, लेकिन इतनी ज़्यादा ख़तरनाक होती नहीं है। आ, मतलब मिर्च बहुत ज़्यादा नहीं होती है। तो इसको डालने के बाद में मैंने इसमें डाला नमक, क्योंकि नमक तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, नमक नहीं होगा तो खाना बिल्कुल ही बेकार लगता है। नूडल्स मैंने बाद में इसमें ऐड कर दिए। देखिए बिल्कुल भी चिपके नहीं हैं मेरे नूडल्स, क्योंकि मैंने 80 परसेंट तक ही पकाए थे, पूरे कुक नहीं किए थे ये। उसके बाद में उससे तो चल नहीं रहा था तो मैंने वो चिमटा ले लिया और उससे चला लिया। और उसके बाद में मैंने इसमें red chilli sauce, green chilli sauce और सोया सॉस, ये तीनों चीज़ें इसमें मैंने डाली। ये इन चीज़ों के बगैर तो जो है वो chowmin बन भी नहीं सकती है। और उसके बाद में मैंने इसमें गरम मसाला डाला, जिससे इसका बड़ा अच्छा और तीखा सा टेस्ट आया था। और इसे फिर उसके बाद में मैंने इसमें डाला टोमेटो सॉस। टोमेटो सॉस बहुत ज़्यादा इसमें मैं नहीं डालती हूँ, थोड़ी सी डालती हूँ। फिर मेरे पास जो चिमटा था मैंने अच्छे से उसे चला लिया और देखिए कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही है ना ये, और खाने में भी यकीन कीजिए ये बहुत ज़्यादा बढ़िया थी और टेस्टी थी ये। और उसके बाद में मैंने इसमें डाला विनेगर, क्योंकि विनेगर के बगैर ये अच्छी लग ही नहीं सकती, थोड़ा सा खट्टापन तो इसमें होना ही चाहिए। उसके बाद में मैंने कुटी हुई काली मिर्च इसमें डाली और बस लीजिए देसी चाउमीन बनके तैयार हो गई थी। इसमें काफ़ी सारे मसाले देसी भी डाले थे मैंने, जैसे कि लहसुन की चटनी, गरम मसाला, कुटी हुई काली मिर्च, ये सब चीज़ें तो नहीं पड़ती हैं, तो मैंने ये सब चीज़ें इसमें डाली और इसे अपना देसी लुक दे दिया। और इससे यकीन मानिए इसका टेस्ट बहुत अच्छा आया, मतलब और खुल के जो है वो चाउमीन का टेस्ट आया था। और मेरी चाउमीन खाने के लिए बिल्कुल तैयार थी, मुझसे बिल्कुल भी इंतज़ार नहीं हो रहा था कि मैं जो है वो रुकूं। अब आलिया कहने भी लगी कि अम्मा थोड़ा सा रुक जाइए, अभी मैं इसकी वीडियो बना लूँ। मैंने कहा बेटा तुम बनाओ, मुझे भूख लग रही है और मुझसे इंतज़ार बिल्कुल भी नहीं हो रहा है। बस मैंने जो है वो टोमेटो सॉस उसमें डाली और मैंने खाना स्टार्ट कर दिया। और आप एक चीज़ इसमें गौर कीजिए कि थोड़ा सा नहीं खाया था मैंने, जो पहला बाइट जो लिया था वो थोड़ा नहीं, देखिए कितना भर के मैंने लिया है बाइट। तो बहुत अच्छी बनी थी और मज़ेदार बनी थी ये। बहुत सारे लोग जो हैं वो इसमें मेयोनीज़ डाल के भी खाते हैं, इज़हान तो मेयोनीज़ डाल के ही खाता है। और बहुत सारे लोग जो हैं वो इसमें चटनी भी डाल के खाते हैं। जैसे बहुत सारे लोगों की हूँ मैं ही डाल के खाती हूँ कभी-कभी चाउमीन में खूब मिर्च वाली चटनी, जब इसमें मिर्च नहीं होती है, या इस टाइम तो मैंने बहुत ज़्यादा मिर्च वाली बनाई थी और बहुत बढ़िया बनी थी और बच्चों ने भी बहुत ज़्यादा इंजॉय किया था नूडल्स को। और उसके बाद में जो है वो मैंने mehndi लगाई थी सर में, क्योंकि बाल जो है वो सफ़ेद हो रहे हैं, तो होने तो हैं ही, क्योंकि जैसे जैसे एज बढ़ेगी बाल भी सफ़ेद होंगे। मगर मैंने कोशिश की कि मैं mehndi ही लगाऊँ, कभी भी आ, मतलब कलर ना करूँ। मैंने अभी तक तो अपने बालों को कलर से बचाए रखा है। बहुत सारे लोग यकीन नहीं करेंगे, लेकिन मैंने आज तक कभी अपने बालों पे कलर टच भी नहीं किया है। मैंने हमेशा mehndi ही लगाई है जब भी मुझे ज़रूरत पड़ी है, और आगे भी इंशाल्लाह मैं mehndi ही लगाऊँगी। लेकिन हाँ, अगर बहुत ज़्यादा सफ़ेद हो गए और मुझे जो है ज़रूरत पड़ी तो मुझे कलर का इस्तेमाल करना ही पड़ेगा। तो कहते हैं कि कलर से जितना बचा जाए उतना ज़्यादा अच्छा है, लेकिन आजकल तो ये फ़ैशन में है कलर, तो हर इंसान जो है वो अपने बालों पे कलर करके बड़ा लग उसे लगता है कि हम बहुत हमने बहुत अच्छा काम किया है, लेकिन मुझे नहीं लगता ये अच्छा काम है अपने बालों पे इतना ज़्यादा केमिकल देना। और उसके बाद में कहते हैं जब suhaगनें होती हैं वो उनके नाखून जो हैं वो सफ़ेद नहीं होने चाहिए। तो मैंने भी जो है बहुत दिन से मैंने mehndi नहीं लगाई, वैसे मेरे नाखून जो हैं सफ़ेद नहीं रहते हैं, तो मैंने mehndi लगाई और mehndi लगाने के बाद में मेरे nails देखिए ये कितने ज़्यादा अच्छे हो गए थे और मुझे भी बड़े अच्छे लग रहे थे। हाथों पे कम रची थी, लेकिन फिर से लगा लूँगी। अब मैं अपने ब्लॉग को बंद करती हूँ। अल्लाह हाफिज़।